गूद मॉर्निंग डियर चिल्डर्न आज हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश है ना कौन सो बुख है तर्म टू की भुख है ना बंस टर्म वन टर्म टू यहा लिखा है इस बुख को स्टार्ट करेंगी थीक है तो हमारा एसेजेट तक हमने कर लिया है तो यह रियूजन है थी तो ए से जेट तक हमको अच्छे से आना चाहिए है ना इंडिफाइड करने के लिए एक्जाम भी हो गया है तो अब इस में क्या है रिव जन दिया है तो एक बार क्रॉस यहां पर क्या लिखा है उसको देखते हैं ठीक है एक बी यहां क्या लिखा है डी ए बी उसके बाद क्या आएगा सी तो यहां आपको क्रॉस करना है उसके बाद आएगा सी के बाद दी इए है ना यहां क्या आएगा सी दी इए फिर नेक्स्ट आता है पी क्यू आर आर के बाद क्या आता स आता इस लिए इसे हम क्रॉस करेंगे S के बाद T, ओके, तो ऐसे ही आपको cross करना है, फिर आता है, देखो, F, G, H, I, I के बाद क्या आता है, J, और ये क्या है, के लिखा है, तो इसलिए यहाँ हम cross करेंगे, ओके, फिर आता है, देखिए, L, A, L के बाद क्या आता, M आता है, इसलिए हम इसे क्या करेंगे, cross करेंगे N O P L M N O P ऐसे आएगा फिर आता है next देखे V P X V के बाद क्या आता है W इसलिए इसे हमें cross करना है और V W X Y Z यह page number 3 आपका classwork को हो गया और यह page number आपका homework रहेगा यह matching है यह तो आपका revision जैसा हो गया है तो matching तो आप देखे कर लेंगे और यहाँ small letter लिखना है है न आज हमारा क्या रहेगा बुक में page number 5 जो रहेगा वो cursive writing है इसे हमें लिखना सिखना है ओके तो हम बुक में लिखना सिखेंगे देखो इसे कैसे लिखना है ऐसे करव करके खते है एसे फिर ऐसे यह क्या है आ A4 क्या होता है Apple A4 क्या होता है and A4 X यह क्या है X A X इ X इस तरहेके से A लिखना है A क्या sound करता है A A ठीक है और B क्या sound करता है ब B क्या sound करता है B B A G Bag तो इसे कैसे लिखेंगे दिखिए ऐसे लिखना है आपको B for bag B for bag यहाँ small B भी है ऐसे लिखना है small B small B ठीक फिर क्या आता है अग दो इंज लेटर करते हैं ओके ठीक है Thank you